Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं, बहुत ही इजी है, नाश्ते के लिए एकदम परफेक्ट है। आज हम लोग बात करेंगे मेथी के पराठे की रेसिपी। मेथी मेथी से जो हरी मेथी अब सीज़न स्टार्ट हो चुका है, ठंड का टाइम स्टार्ट हो चुका है और ठंड में मेथी, हरी मेथी तो ईज़िली मिल जाती है। तो उससे आप कैसे बहुत टेस्टी और इजी तरीके से बना सकते हैं नाश्ता उसका, तो वो देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। उसके लिए सबसे पहले आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो हम देख लेते हैं। हमने यहाँ पे आटा ले लिया, गेहूँ का आटा, डेढ़ कटोरी लगभग आटा ले लिया। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हो वो ले सकते हैं। और फिर यहाँ पे हमने मेथी को काट के अच्छे से धुल लिया है कि इसमें मिट्टी ना रहे। और हमने बारीक हरी मिर्च ले लिया है और धनिया का पत्ता ले लिया है, उसको भी महीन महीन काट लिया। अजवाइन ले लिया है और नमक हम ले ले रहे हैं। सिर्फ हम ये सिंपल चीज़ें ही डालेंगे और उतनी सिंपल चीज़ों से ही हम बनाएंगे। अब हम मेथी डाल लेते हैं आटे में अपनी। इसको अच्छे से हमें इसमें सिर्फ पत्ते यूज़ करने हैं, डंठल यूज़ नहीं करनी है। और अब हम हरी धनिया और मिर्ची, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च और नमक डाल सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। और महीन महीन कट कीजिएगा बारीक एकदम। और अजवाइन लिया, इसे थोड़ा सा रब करके ऐसे फिर हम डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। ओके, नमक अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आ, आपको पराठे में जितना नमक चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे सुबह नाश्ते में दही के साथ, अचार के साथ या कोई भी सिंपल सब्जी के साथ खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है। और चाय के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे, इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने मैंने थोड़ी लाल मिर्च भी डाल रखी है, तो आप ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐसे भी बहुत ही टेस्टी बनता है। इसमें आप चाहें तो अदरक और लहसुन को बारीक ग्रेट करके डाल सकते हैं, बट हम मुझे मेथी के पराठे में लहसुन पसंद नहीं है, इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ लहसुन अदरक। आप डालना चाहें तो उसको भी डाल सकते हैं। अब इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम एक टाइट डो बना लेंगे। और उसको क्योंकि टाइट इसलिए रखेंगे क्योंकि ये थोड़ा पसीजता भी है, मतलब थोड़ा गीला हो जाता है बाद में, तो इसलिए थोड़ा टाइट ही रखेंगे। अब इसे हमें जैसे रोटी का डो तैयार करेंगे उस तरीके से थोड़ा सा उससे थोड़ा सा टाइट डो तैयार कर लेंगे और उसी तरीके से मसल मसल के हम गूँथ लेंगे। जैसे रोटी का आटा हम लोग रेडी करते हैं उसे थोड़ा सा टाइट इसलिए रखेंगे कि अभी हम लोग रेस्ट के लिए रखेंगे तो उसमें ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। ओके, उसके ऊपर हमने ऑयल हल्का सा लगा दिया है कि ये सूखे ना, और फिर अब ढक के हम लोग दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। ओके, दस मिनट बाद देखिए फ्रेंड्स, हमारा डो एकदम सॉफ्ट हो गया है रोटी के जैसे। और अब हम सूखा आटा ले लिए हैं, सूखा आटे की हेल्प से इसको बनाएंगे। अब हम इसमें लोइयाँ इसकी कट कर लेते हैं। जितनी बड़ी आपको बनाना है उस हिसाब से आप लोई रख सकते हैं। पेड़े बना लीजिए इसके। हम ना ज़्यादा बड़ी बना रहे हैं, ना ज़्यादा छोटी और ना मोटी ना पतली, मीडियम साइज़ की बना रहे हैं। ज़्यादा मो-, मोटा रहेगा तो अंदर कच्चा रह जाता है और पतला रहेगा तो सूख जाएगा। तो हम मीडियम साइज़ की ही बस बना रहे हैं, रोटी से थोड़ी मोटी। जितना हम, अगर आप पतली रोटी खाते हैं मीडियम, तो आप उसे थोड़ी मोटी रख सकते हैं। और फिर जैसे हम लोग को हमें हम रोटी बेलते हैं उसी के तरीके से हम इसे बेल लेंगे। आप चाहे तो स्क्वायर, ट्रायंगल में, इन सब में बना सकते हैं। हमने गोल बनाया है। ओके, इजी है, इजी तरीके से बता रहे हैं, इसलिए हम सिर्फ गोल रोटी जैसा बना रहे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इसे कितना मोटा हमने रखा है। अब तवे पे हम इसको डाल लेंगे। हमने तवे पे ऑलरेडी ऑयल लगा दिया था थोड़ा। अब इसको हम सेक लेंगे एक साइड से। और अब इसमें हम ऑयल लगा रहे हैं। ऑयल लगा के इससे फिर हम लोग पलट देंगे। और इसे हमें सारी कुकिंग मीडियम फ्लेम पे ही करनी है, ना हाई ना लो। लो पे करेंगे तो टाइट हो जाएगा और हाई करेंगे तो जलने का डर ज़्यादा रहेगा। इसे हमें अच्छे से पका लेना है, कच्चा ना रहे। और सच में फ्रेंड्स, चाय के साथ बहुत टेस्टी लगता है। ठंड में मेथी के पराठे खाने का अलग ही स्वाद होता है। अब इसको हम प्रेस करके कच्चा कहीं से ना रहे, इसको अलट पलट के सेक लेंगे। ओके, सेक लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे पराठे सिक गए हैं। इसी तरीके से हम सारे पराठे सेक लिए हैं। सारे पराठे इस तरीके से हमने सेक लिए हैं। कितने कितने ये सॉफ्ट बने हैं। I hope friends ये आपको पसंद आएंगे। आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी, जिसे कोई भी बना सकता है। बहुत ही इजी है और बहुत जल्दी बने और टेस्टी भी बहुत लगता है फ्रेंड्स। आप दही के साथ खा के देखिएगा, सुबह के नाश्ते में चाय के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं, अचार के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो, और बेल आइकन को हिट ज़रूर कर लीजिएगा जिससे हमारी कोई भी वीडियो होगी वो सबसे पहले आपको मिलेगी। Thank you friends watching this video.